ये डपली बजा रहे हैं, क्यों बजा रहे हैं? अभी modi जी ने कहा था कि <clears throat> business में पकौड़ा भी एक बिजनेस है। क्या आप डपली बजाकर क्या सिद्ध करना चाहते हैं कि ये भी एक रोजगार है?
देखिए, हम यहाँ इसलिए आए हैं, इसलिए डपली बजा रहे हैं। जो पकौड़ा रोजगार का जो उन्होंने एक जुमला छोड़ा है, वो जो एक जो आदमी की अपनी जो निजी तरीके से जो कमा सकता है, और एक पढ़े लिखे युवा के ऊपर एक बहुत ही भद्दा मजाक करा गया है। और हम यहाँ इसलिए आए हैं, जो नया रोस्टर दिल्ली यूनिवर्सिटी और जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर आया है, जिसकी वजह से हमारे प्रोफेसरों का यहाँ पे आना लगभग नामुमकिन हो जाएगा। अगर जो हमारे प्रोफेसर यहाँ यूनिवर्सिटियों में नहीं आ पाते तो इसका सीधा सीधा असर हमारे दलित बहुजन छात्रों पर पड़ेगा। जैसे कि आपने एक पहले देख चुके हैं, रोहित वेमुला एक केस हुआ है, और अगर हमारे प्रोफेसर हमारा ही सपोर्ट करने के लिए नहीं खड़े होंगे तो रोहित वेमुला की बाढ़ आ जाएगी, हमारे छात्र पढ़ना बंद कर देंगे और जो उनका शोषण होगा वो एक वो एक ऐसी ऊंचाई पर पहुंच जाएगा जिसका दमन, जिस शोषण को रोकना हमारे लिए बहुत भारी पड़ जाएगा।
क्या नाम है आपका?
मनीष।
मनीष जी, क्या आप क्या कर रहे हैं इस समय?
मैं सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा हूँ।
तैयारी कर रहे हैं। मनीष जी, अभी बीस बीस पच्चीस दिन पहले एक अभी जजमेंट आया है कि जो जो जजमेंट आया एट्रोसिटी एक्ट वाला, इसमें क्या कहेंगे आप?
S C S T की। हाँ हाँ, देखिए, ये सीधा सीधा जो गवर्नमेंट बनी है, इन्होंने आज तक कोई भी जो फास्ट ट्रैक ये जो एक डिसीजन आया, ये बहुत गलत डिसीजन है, हम इसका कंडेम करते हैं। दो अप्रैल को पूरे बहुजन एस सी एस टी के छात्रों, युवाओं ने, छात्रों ने, वर्ग ने, पूरे समाज ने पूरे भारत बंद का आंदोलन बुलाया है, जो कि हम उम्मीद करते हैं ज़रूर सफल होगा। और ये जो फैसला लिया गया है, ये केवल हमारे अधिकारों को, हमारे जो अब तक का मूवमेंट है उसको रोकने के लिए ये डिसीजन लिया गया है सुप्रीम कोर्ट से।
तो आप दो तारीख के लिए क्या अपील करना चाहते हैं?
देखिए, हम अपने अगर जो महापुरुषों को याद करते हैं तो हमें याद आता है मान्यवर कांशीराम, जो बोलते हैं जब आ, दुनिया की सबसे बड़ी अदालत जनता की अदालत होती है, कोई और अदालत नहीं होती। लेकिन जिस दिन बहुजन समाज ने ठान लिया कि वो सड़कों पर आएगा तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट क्या दुनिया की कोई भी कोर्ट हो वो झुकने के लिए तैयार होगी। बहुजनों को ठानने की जरूरत है।
बहुत अच्छी बात
जे एन यू का एडमिशन पॉलिसी में रिजर्वेशन पूरा ख़त्म हो चुका है क्योंकि जे एन यू में दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह दोनों साल जो एग्ज़ाम हुआ है ये यू जी सी गैजेट के चलते हुआ है।
जी।
दोनों का एग्ज़ाम में पचास परसेंट जो है क्वालिफाइंग कंपलसरी रिटन एग्ज़ाम में, और उसमें S C S T O B C student और पी डब्ल्यू स्टूडेंट्स के खिलाफ है वो। और उसमें क्या हो रहा है कि जो बहुजन तबके के स्टूडेंट जो है उसके ऊपर एक क्वालिफाइंग रखा है, जो कैप रखा गया है, उसकी वजह से बहुत से S C S T O B C student written exam qualifying क्वालिफाइंग क्वालिफाइंग के हिसाब से बहुत लोगों को जो है मतलब बाहर करने का पूरा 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 प्लान है। और जो हंड्रेड परसेंट वाइवा है, हंड्रेड परसेंट डिस्क्रिमिनेशन है। ये वाइवा जो है सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन लेकिन अभी जो है वाइवा हो रहा है हंड्रेड परसेंट है। हंड्रेड परसेंट वाइवा मतलब हंड्रेड परसेंट डिस्क्रिमिनेशन है। जे एन यू का तमाम जो कमेटी है, नफे कमेटी, तोराट कमेटी, राजीव भट्ट कमेटी, ये तीनों कमेटी ने बोला है कि जे एन यू में वाइवा वाइवा में डिस्क्रिमिनेशन होता है, जातिगत भेदभाव होता है। उसके बावजूद भी जे एन यू में जो है वाइवा हंड्रेड परसेंट हो रहा है। तो जे एन यू में जो हो रहा है वाइवा को चल, चलते हुए या यू जी सी गजेट को चलते हुए पूरा डिस्क्रिम पूरा यू जी सी गजेट को चलते हुए कि रिजर्वेशन खत्म हो चुका है।
तो सर ये रिजर्वेशन ख़त्म करने क्या मकसद है इनका कि इनको जो बहुजन के लोग हैं या जो जैसे दलित समाज के लोग हैं उनकी शिक्षा छीन लो तो ये अपने आप उसी दर्रे में आ जाएंगे।
उन्नीस सौ सत्तर सत्तर से दलित पढ़ने लगा है और उन्नीस सौ नब्बे से ओ बी सी आरक्षण जब से आया है, उन्नीस सौ नब्बे के बाद जो है नब्बे के बाद जो है ओ बी सी को भी आरक्षण मिलने लगा है और आदिवासियों को भी आरक्षण मिलने लगा है। जब बहुजन तबके पढ़ेगा तो बहुजन तबका अपने आप को जागरूक करेगा और वो अपना अपना उद्योग ढूंढेगा, अपना जीवन का एक सहारा ढूंढेगा, आ, कुछ ना तो कुछ आ, रोजगार रो, रोजगार के माध्यम से। आरक्षण खत्म करने का मतलब है कि बहुजन तबके को रोकना है पूरा का पूरा, यही एक मकसद है।
जिस तरह से आप देख रहे हैं कि जो वर्तमान सरकार है वो शिक्षा का निजीकरण कर रही है और शिक्षा को पूरी तरीके से गरीबों से दूर कर रही है और दूसरा हम जैसे विद्यार्थियों को आगे बढ़ने के अवसर दूर कर रही है। तो उसके विरोध में, जो निजीकरण के विरोध में, फीस बढ़ बढ़ोतरी के विरोध में और जो रिजर्वेशन पूरी तरह ख़त्म करने के विरोध में, ऐसे ही जो अन्य शिक्षा का पूरी तरह ख़त्म करने के विरोध में यहाँ पर आज पूरे देश से शिक्षक और छात्र मिलकर अपना जॉइंट प्रदर्शन करना है। और यहाँ पर आज करीब एक लाख के करीब यहाँ पर छात्र और शिक्षक और अन्य सामाजिक संगठन यहाँ पर आए हैं जो अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। ये आप देखिए, इसके पीछे वही है कि विरोध, क्योंकि इसके पीछे वजह है कि ये जो सरकार है, वर्तमान सरकार का ये ये मनुस्मृति के द्वारा चलती है, मनुस्मृति के द्वारा चलती है। तो वर्तमान समय में यही मनुस्मृति का समय वापस इस देश में लाना चाह रही है। जिस समय मनुस्मृति के समय ऐसा होता था कि वहाँ पर एक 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 ऐसी शिक्षा व्यवस्था थी जिसके अंदर सिर्फ राजा महाराजा या उच्च वर्गीय बच्चों उच्च वर्गीय बच्चों बच्चे ही शिक्षा लेने आते थे और पूरा नब्बे परसेंट जो वर्ग है पूरी तरह शिक्षा से बहिष्कृत होता था। वही वही समय ये लाने की कोशिश कर रहे हैं,
जैसे कि ढोल गंवार सुध पशु नारी, ये सब ताड़न के अधिकारी, मतलब उसी ढर्रे की बात करने जा रहे हैं आपको।
बिल्कुल उसी ढरने की, उसी समय पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। ये चाह चाहते हैं ढोल गवार शूद्र पर तो उनकी इच्छा है, ये मानसिक इच्छा है। दूसरी तरह से एक पूरी तरह से एक जैसे मैंने कहा एक बहुसंख्यक वर्ग नब्बे परसेंट वर्ग को पूरी तरह से शिक्षा से बहिष्कृत करने के लिए इनकी कोशिश है। ये चाहते हैं कि इस देश के अंदर कुछ व्यक्ति ही जो शासन प्रशासन में आगे रहे और बाकी सब इनकी सेवा करने के लिए। तो पूरी तरह मनुस्मृति से मैं मनु
सुरेंद्र जी, एक घाव ठीक नहीं होता है, पहले गुना का कांड था, फिर सहारनपुर का कांड था, और ये आए दिन पूरा भारत हाहाकार कर रहा है। और इस समय जो एक परिस्थिति ऐसी आ गई कि बीस दिन बीस तारीख को एक एट्रोसिटी जो एक जजमेंट दिया है, उससे पूरा बहुजन छलपटा गया है, वो अपने आप को सुरक्षित नहीं समझ रहा है।
आपने बिल्कुल सही कहा है। ये जो बीस तारीख को जो इन्होंने जुडिशरी के माध्यम से जो यहाँ पर इन्होंने न्याय डिसीजन दिया है वो पूरी तरह दुर्भाग्यपूर्ण है। ये इनकी मानसिकता दिखाता है, ये सरकार की पूरी तरह मानसिकता दिखाया गया है, जहाँ पर S C S T act को पूरी तरह कमज़ोर करने की इनकी कोशिश की गई है कि डायरेक्ट तो काम नहीं कर सकते तो जुडिशरी के माध्यम से। और वहाँ पर आप देखिए, अब इस मामले में जो हमारे हमारे जो चौकीदार, जो अपने आप को चौकीदार कहते हैं, हमारे देश के प्रधानमंत्री एक तरफ कहते हैं कि मैं दलित और पिछड़े समाज से व्यक्ति आता हूँ, मुझे उस समाज का दर्द है, और अगर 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 मारना है तो पहले मुझे मारो, दलितों को मत मारो। अरे तो इस जो S C S T act है इस पर आप क्यों नहीं बोलते? आज शासन प्रशासन और हमारे चौकीदार उसका एक बार भी मुंह नहीं खुल रहा है, वो अपनी बात नहीं खोल रहे, इस पर अपने अपना वक्तव्य क्यों नहीं देते? क्यों ना एक ऐसा एक जजमेंट पर पार्लियामेंट में संशोधन किया जाए और इसको पूरी तरह निरस्त किया जाए। लेकिन वो चुप नहीं, इससे पता चलता है उनकी मानसिकता हमारे चौकीदार की। ये चाहते हैं कि इस देश के अंदर ये दबे रहें, पिटते रहें और पिटते रहें। तो उनके मन की मानसिकता हमारे इस एस सी एक्ट के कानून द्वारा पता चल गई कि उन्होंने पिछले माध्यम से ये लगवाया, अब बिल्कुल चुप बैठे हैं। ये उनका मौन रहना उसको समर्थन देता है।
मेरा नाम नरेंद्र कुमार है, मैं जे एन यू से हूँ, पी एच डी कर रहा हूँ।
जे एन यू से पी एच डी कर रहे हैं।
जी।
सर, आप युवा हैं और इस तरीके का एक घाव ठीक नहीं हो, होता, उससे पहले दूसरा घाव दे दिया जाता है, तो क्या कारण है आपके यहाँ धरना प्रदर्शन करने का?
देखिए, हम लोग बापसा से हैं, जवाहरलाल यूनिवर्सिटी में जो बापसा संगठन है, बिरसा अम्बेडकर फुले स्टूडेंट एसोसिएशन, हम लोगों ने हम लोग पिछले तीन से चार साल तक लगातार मुसलसल आरक्षण की आवाज़ को उस कैंपस के अंदर उठा रहे हैं और इस देश के अंदर तमाम जो घटना, एट्रोसिटी जो घटना है दलितों पर हो रही है, उनके खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं।
जी।
जिस तरह से ये Bjp गवर्नमेंट, एन डी ए समर्थित Bjp गवर्नमेंट इस देश के अंदर आई है, तब से लेकर और आज तक जो ग्राफ बढ़ा है एट्रोसिटीज़ का, जो ग्राफ बढ़ा है किसानों की आत्महत्या का, जो ग्राफ बढ़ा है बेरोजगारी का, उसको अगर देखा जाए तो उनका जो विकास का जो एजेंडा है वो कहाँ टिकता है। तो मैं तमाम लोगों को इस चैनल के माध्यम से ये सूचना देना चाहता हूँ कि modi का जो विकास का जो एजेंडा है, योगी का जो विकास का जो एजेंडा है, वो कुछ एजेंडा नहीं है। वो एजेंडा सिर्फ अंबानी अदानी लोगों के लिए विकास का एजेंडा है, जो तमाम लोगों को, जो धनाढ्य लोग हैं उनको ही दोबारा धनाढ्य बनाने का एक एजेंडा है। विकास का एजेंडा तब होता है जब गरीब से गरीब अपनी लाइफ को एक डिग्निटी के साथ जी सकता हो। वो व्यक्ति जो किसान है जिसको अपनी फसल का समर्थित मूल्य मिला जाए। लेकिन क्या होता है इस देश के अंदर विकास के मुद्दे को लेकर के जो Bjp और Congress लोगों ने हाहाकार मचाया हुआ था, इंदिरा गांधी ने नारा लगाया कि गरीबी मिटाओ, गरीबी मिटी नहीं, गरीब मिट गए। यहाँ पर आ गए Bjp, Bjp में विकास, विकास किस बात का विकास कर रहे हैं आप? इस देश के अंदर किसानों का कोई मामला आप नहीं उठा रहे हैं, इस देश के अंदर दलितों की आवाज़ को बंद किया जा रहा है, इस देश के अंदर तमाम शिक्षण संस्थाओं में जो रिजर्वेशन पॉलिसी का हनन किया जा रहा है उसके खिलाफ अभी भी एक भी कमेंट modi का नहीं आया है, Bjp गवर्नमेंट की तरफ से कोई कमेंट नहीं आया। तो मैं ये कहना चाहूँगा अपने समाज, बहुजन समाज के लोगों को कि चेत जाइए, दो हज़ार उन्नीस आने वाला आने वाले समय में अपनी भारी मतों से इस देश के अंदर बहुजन समाज की सरकार को बनाना है और Bjp के मुंह पर करारा चमाता मारना है, ताकि आने वाले समय में बहुजन समाज ये जान ले कि ये Bjp गवर्नमेंट और Congress गवर्नमेंट जो जो ब्राह्मणवादी चेहरा अपना ढक करके बोलते हैं विकास का एजेंडा ला रहे हैं, विकास का एजेंडा कुछ नहीं है। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ आने वाले समय में
सर, आपने बताया कि हम ये बाबा साहब बिरसा मुंडा और ज्योतिबा फूले का हम मिशन को आगे चला रहे हैं, लेकिन अब देखा गया है कि जो मंच से बोलते हैं, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, विधायक हैं, वो भी इसी बात को कहते हैं, लेकिन अभी तक जैसे एक से एक चोट लग रही है, लेकिन किसी भी सांसद, किसी भी विधायक ने अभी ये नहीं बोला कि भारतीय जनता पार्टी गलत कर रही है।
देखिए, इसलिए हमें इसमें जाना पड़ेगा मान्यवर कांशीराम साहब पर। जब मान्यवर कांशीराम साहब बोलते कि beat the hand of the stooges, कि स्टूजीज जो तैयार करता है उसके हैंड को तोड़ना बहुत जरूरी है, उस पर चोट करना जरूरी है।
जी।
और जो लोग इस आवाज़ को उठा रहे हैं वो सिर्फ एक अपनी एक रिप्रेजेंटेशन तौर पर आवाज़ उठा रहे हैं कि हम लोग एम पी हैं, हम लोग इस आवाज़ उठाए, लेकिन वो गलत है। वो स्टूजीज हैं, वो उस तरह से आवाज़ नहीं उठा पाएंगे जिससे मान्यवर कांशीराम साहब ने, बहन जी ने आज अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जी।
मैं मानता हूँ, बहुत अच्छी बात मानता हूँ कि जो हमारे बुजुर्ग थे उन्होंने संविधान को टच नहीं होने दिया, लेकिन जो पढ़े लिखे लोग हैं जिन्हें आज दो दो लाख पाँच पाँच लाख रुपए तनख्वाह मिल रही है, उसके बावजूद आज संविधान पे बार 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 किया जा रहा है, जो उनके अंदर जो एक्ट है उनको बदला जा रहा है। लेकिन अब युवाओं की क्या जिम्मेदारी है?
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा कि जिस तरह से संविधान के साथ छेड़खानी की जा रही है, रिजर्वेशन के मुद्दे लेकर लेकर के आर एस एस बोलता है कि हम लोग, मनमोहन वैद्य बोलते हैं कि हम रिजर्वेशन को ख़त्म करना चाहते हैं, दूसरी तरफ Bjp बोलते हैं नहीं ऐसा नहीं है, हम आर एस एस से अलग बात रखते हैं। लेकिन इस चीज़ को समझना होगा बहुजन समाज के लोगों को कि आरक्षण को लेकर के जो मंशा है Bjp की, वो उसको परखना होगा कि वो लोग आने वाले जिस तरह से रिजर्वेशन को ख़त्म किया जाना है इंस्टीट्यूशन से लेकर तमाम जगहों पर, उसको बड़ बारीकी से उसका अध्ययन करना पड़ेगा और उसको समझना होगा। और युवाओं से मैं कहना चाहता हूँ कि pay back to the society, जो लोग दो दो लाख पाँच पाँच लाख लोग जो महीने की सैलरी ले रहे हैं उनकी अब आँख खुल जानी चाहिए। उन लोगों को समझना होगा कि आने वाले समय जो दो दो लाख पाँच पाँच लाख रुपए महीने के कमा रहे हैं वो लोग, उनको सिर्फ घर में ही बंद कर दिया जाएगा, बाहर भी निकलने दिया जाएगा। अगर आपको पे बैक टू सोसाइटी नहीं करेंगे तो आने वाली जनरेशन आपको खुद सिखा देगी कि आपका स्थान कहाँ था।
बहुत अच्छी बात है, युवाओं के अंदर आज जोश है, जैसे जैसे बार बार अटैक किया जाता है, एक घाव ठीक नहीं होता दूसरा घाव दे दिया जाता है, लेकिन आज युवा रोड पे आ चुका है। सर, आपका नाम?
मेरा नाम मनीष, मैं वेस्ट बंगाल से हूँ, विश्व भारती विश्व विश्व भारती से, और अभी पी एच डी कर रहा हूँ।
मनीष जी, आप कहाँ से हैं? पी एच डी आप किस में कर रहे हैं?
पी एच डी मेरा नाटकों में है, थिएटर में, स्पेशली आदिवासियों को लेकर, आदिवासी के जो नाटक और कलाएं होती हैं उस पर मेरा पी एच डी है।
क्या जैसे modi जी नाटक करते हैं, क्या आप भी इसी तरह नाटक कराएंगे?
<laughs> जी, ये सवाल बिल्कुल सही है, लेकिन हमारा जो नाटक है वो पूरी तरीके से जीवन से जुड़ा हुआ है, और वह जीवन जो आदिवासियों का जीवन है, जो प्रकृति से संबंधित जीवन है। लेकिन modi जी का जो नाटक है वो शायद एक सिर्फ ड्रामे से जुड़ा हुआ है, वो सिर्फ दिखावटी नाटक है, और एक ऐसा नाटक जिससे जिस इस देश के जितने भी गरीब लोग हैं उनको शायद समस्या आती है उनके नाटकों से।
सर, ये आप युवा हैं और जैसे कि अभी बीस तारीख को एक जजमेंट आ गया, उस जजमेंट से पूरे भारत को हिला दिया, भारत ही विदेशों के अंदर भी इस तरीके की हाहाकार मचा हुआ है, लेकिन जो हमारे जो इस पीढ़ी के जो लोग हैं आज वो संविधान को नहीं बचा पा रहे, तो आपका क्या मानना है?
जी, ये बात तो है, ये बात सही कह रहे हो कि जिस तरीके से इन्होंने हमारे ऊपर प्रश्न उठाया है या सीधे सीधे कहें कि हमारे ऊपर जो पीछे से घाव किया है, जो खंजर घोंपने की कोशिश की है, संविधान को बदलने की जो इनकी मंशा है, उसके लिए धीरे धीरे ये कदम तो कदम तो कदम जो बढ़ते जा रहे हैं, उसमें हमारी युवाओं की क्या भूमिका होनी होनी चाहिए।
जी
और देखिए, जो हमारी युवाओं की जो भूमिका है, देश का युवा समझता जा रहा है, धीरे धीरे समझदार हो रहा है और उस, उसी समझदारी के माध्यम से आज हम लोग यहाँ पर जुटे हैं और दिल्ली विश्वविद्यालय में भी हम लोग भूख हड़ताल पे बैठे हैं टीचरों के साथ। तो जितने भी अलग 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 वर्ग के हिसाब से ये लोग हमारे ऊपर जो प्रश्न उठाने की कोशिश कर रहे हैं या हमारे हम, हमको जो घाव देना चाहते हैं, उसके लिए हम लोग निरंतर प्रयासरत हैं और ऐसे ही निरंतर प्रयासरत आगे भी रहेंगे। और अगर हमें सड़कों पर खून बहाने की भी नौबत आए तो हम अपना खून भी देंगे। ये युवा हमारा आज का युवा चाह रहा है।
बहुत अच्छी बात है कि आज सभी लोगों की ये एक बात बन चुकी है, जो युवा है आज रोड पे आ चुका है, युवाओं के साथ साथ में युवती भी हमारे बीच में, क्योंकि दर्द होता है जब एक घाव ठीक नहीं होता दूसरा घाव दे दिया जाता है। आज संविधान के साथ बड़े पैमाने पर छेड़छाड़ की जा रही है, क्या कारण है संविधान का छेड़छाड़? टीना जी, आप पी एच डी कर रही हैं और इस समय पूरे संविधान को चेंज करने की बात कर रही है और अनंत कुमार हेगड़े जी कहते हैं हम तो संविधान चेंज करने आए हैं, क्या मकसद है इनका, क्या चाहते हैं संविधान चेंज करके?
देखिए, ये चाहते हैं, ये Bjp वो खुद कह रहे हैं अनंत हेगड़े जी कि भाई हम तो सरकार में आए ही तो संविधान को बदलने के लिए हैं। तो वो चाहते यही हैं कि भाई मनुस्मृति वाला एक फिर से एक संविधान लागू किया जाए। जो बाबा साहब ने बाबा साहब ने संविधान हमें दिया है पूरे देश को, वो बदलना चाह रहे हैं उसको और मनुस्मृति वाला करना चाह रहे हैं ताकि वो जो इनका आर एस एस का एजेंडा है वो उसको पूरी तरीके से फुलफिल कर सके। तो उनकी मंशा यही है।
क्या आज युवाओं की क्या भूमिका है? चलो उन्होंने कह दिया हम संविधान चेंज करने आ रहे हैं, लेकिन उनको बनाने वाले कौन है? बनाने वाले भी तो हम ही लोग हैं ना।
देखिए, युवा तो आगे आ रहे हैं, युवा इस चीज़ को समझ रहे हैं कि भाई हाँ, जो संविधान हमें हमें हमारे संवैधानिक अधिकार हमें पूरी तरीके से नहीं मिल रहे हैं और जिस तरीके की वर्तमान सरकार आ, सारे अधिकारों को छीन रही है, चाहे S C S T act को लेकर देखिए या या फिर आरक्षण को लेकर देखिए, तो युवाओं तो सड़कों पर आ रहे हैं, अपनी बातें रख रहे हैं सोशल मीडिया के द्वारा या फिर यूट्यूब के द्वारा। जो युवा है, युवतियाँ हैं, सभी आगे आ रही हैं, अपनी बात रख रहे हैं।
टीना जी, अभी नवरात्रे के व्रत गए हैं, सभी नवरात्रे रह रहे थे, महिला भी रह रही थी, पुरुष भी रह रहे थे, उसी बीच में एक अटैक हुआ, एट्रोसिटी अटैक, तो वो नवरात्रे अच्छे थे या ये अब अच्छा चला एट्रोसिटी अटैक?
जी।
कितना तुम अंधविश्वास में जाओगे?
देखिए, अंधविश्वास तो ये भारत के अंदर सबसे ज़्यादा फैला हुआ है, ये शुरू से ही है, लेकिन आ, क्या लेकिन ये जो है हम लोगों को, बहुजन समाज को ये समझना होगा कि इन अंधविश्वासों से आ, माता की नवरात्रि करने के बजाय हमें अपने अधिकारों को ध्यान में रखना होगा। हमें इन ब्राह्मणवादी सोच के सोच के साथ के चलने की बजाय हमें ये देखना होगा कि हमारे अधिकार, संवैधानिक अधिकार छीने जा रहे हैं, हमें उन पर ध्यान देना होगा, न कि नवरात्रों पर और इन पर हम लोगों को, क्योंकि सबसे ज़्यादा देखिए बहुजन समाज ही इनमें जुड़ा हुआ है, ब्राह्मणवाद में इन्हीं में फंसा हुआ है कि हम मा, माता की पूजा करें, नवरात्रि करें, न कि ये कि भाई हाँ कि हमारे जो लोकतंत्र का लोकतंत्र खतरे में है, उस पर ध्यान देने की बजाय हम इन्हीं इन्हीं में इन्हीं में उलझे हुए हैं, व्रत और इन्हीं में।